ओम शांति।
Bapdada कहते हैं अपना चेकर बनो और दूसरे का मेकर बनो, लेकिन करते क्या हो? दूसरे का चेकर बन जाते हो और बातें बनाने में मेकर बन जाते हो। माना एक छोटी सी बात होगी ना, उसको फुल स्टॉप लगाने में इतनी मेहनत लगाएंगे, बात पे बात, बात पे बात, बात पे बात, ऐसा था, वैसा था, वैसा था, ऐसा था, इतनी बातें, इतनी बातें। दूसरे के चेकर बन गए और अपनी बातें बनाने में मेकर बन गए। चेकर और मेकर। Bapdada रोज की हर एक बच्चे की कौन सी कहानियां सुनते हैं, कितनी कहानियां बनाते हैं ना। किसी ने कहा कि जब हम रूह रिहान करते हैं तो ये भी तो याद की यात्रा ही है ना। तो कल एक बहुत अच्छा विशेष पॉइंट आया कि रूह रिहान में आप आत्मा के चक्र की रूह रिहान कर रहे हैं, आत्मा के उत्थान या पतन की बात कर रहे हैं, या देह और देहधारियों की बातें कर रहे हैं। आप तो अपनी तरफ से रूह रिहान ही कर रहे हैं, पर रूह रूह रिहान किसके साथ कर रही है? जो रूहों का बाप है। तो उसके साथ जो आपकी रूह रिहान हो रही है वो रूह पे हो रही है या देह और देहधारियों पे हो रही है? तो उसके आधार पर वो याद की यात्रा कहलाई जाएगी ना। हम कहते हैं हमने आज Baba के साथ बहुत रूह रिहान की। क्या Baba देखो मिस्त्री नहीं आ रहा, Baba देखो ये मजदूर क्या कर रहे हैं, Baba देखो मेरी मशीन खराब हो गई। ये रूह रिहान नहीं है, ये कहानी सुना रहे हैं। अब इसे हम याद की यात्रा कह दें। आपके आसपास आपके साथ जो बड़ा बड़ा विशेष पॉइंट लगा कि सच में रूह रिहान क्या होती है। जब हम याद में बैठते हैं तो हम Baba से कहते हैं कि Baba मैं क्या थी आत्मा और आपने मुझे अडॉप्ट कर लिया, क्या से क्या बना दिया। अब यहां ये क्या हो रही है? रूह रिहान हो रही है। जैसे Baba भी मुरलियों में कई बार कहते हैं कि आप कितने प्यारे, ये क्या है? रूह रिहान है विद याद। अब, अब बाकी जो सारे दिन में हम रूह रिहान करते हैं वो तो कहानियां सुनाते हैं। अब Baba बड़ी सारी कहानियां सुनते हैं हमारे, ये नहीं आया, वो नहीं हुआ, ये देखो खराब हो गई ये मशीन, मैंने कपड़े डाले कपड़े वाली मशीन खराब हो गई, देख रहे हो Baba, मतलब ये क्या हो गया, आज सुबह से मशीनें ही खराब हो जा रही हैं, देख रहे हो Baba, बस ऐसे। मतलब अब ये क्या है, रूह रिहान नहीं है, आप एक जनरल बात कर रहे हो। बात करना और रूह रिहान में अंतर है।
इसलिए कहीं पूछते हैं कि Baba कहते हैं कि अपने को आत्मा समझकर मुझे याद करो, वही याद की यात्रा है। स्वदर्शन चक्रधारी बनो, माना वो स्वदर्शन चक्र घुमाओ तो चक्रवर्ती राजा बनेगा और वो उससे भी तुम याद कर रहे हो। तो कईयों का प्रश्न होता है, याद करना और रूरियान करना क्या बराबर है? तो रूरियान में अगर जर्नल यानी कि देह और देह से जुड़ी हुई चीजों की बात कर रहे हो तो वो सिर्फ बात कर रहे हो, रूरियान नहीं कर रहे हो। इसलिए इसको भी आप थोड़ा करेक्ट कर लेना तो हमें पता चलेगा। नहीं तो सारा दिन हम देह और देह की बातें ही करते रहते हैं और कहते हैं हमारा तो Baba ही है और ना कोई। और जैसे ही कोई हमारे हिसाब से चलता हुआ नजर नहीं आता तो सुनना और सुनाना शुरू हो जाते हैं। तो अगर आप भगवान से रूरियान कर रहे थे तो आपके बोल मधुर होने चाहिए। इसीलिए जब हम योग से उठते हैं तो अगर देह और देहधारी के बीच में ही बैठे हुए हो तो आपका योग नहीं लगता और उसके बाद आपके अंदर साइलेंस भी नहीं आता, महसूसता भी नहीं आती। तो इस पे आप थोड़ा विचार करना, ओके।
ओम शांति।